हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको डी फार्म सेकेंड ईयर का जो सब्जेक्ट है Community Pharmacy, उसके हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे। दोस्तों अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। ऐसी ही वीडियो हम जल्द से जल्द लाएँगे और आपकी पूरी तैयारी कराएँगे, बस आप दोस्तों को भी शेयर कर देना। तो इसमें पहला क्वेश्चन है the scope of pharmacy practice includes, यानी जो फार्मेसी प्रैक्टिस के जो स्कोप है उसमें क्या-क्या इंक्लूड्स है। मेरी वीडियो में आप देखना, हमने उसमें टॉपिक कवर भी किया है। तो पहला इसका ऑप्शन दिया गया है कंपाउंडिंग, दूसरा दिया है डिस्पेंसिंग मेडिकेशंस, और तीसरा दिया है बोथ ए एंड बी, और फोर्थ वाले में दिया है नॉन ऑफ द अबव। तो जो स्कोप ऑफ Community Pharmacy का होता है वह कंपाउंडिंग में भी होता है और डिस्पेंसिंग में भी होता है, यानी पेशेंट की कंपाउंडिंग करने में भी Community Pharmacy हेल्प करती है और ड्रग को डिस्पेंसिंग में भी हेल्प करती है। तो इस प्रकार से इसका ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही है। उसके बाद इसका सेकंड क्वेश्चन क्या है? सेकंड क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, यानी सेकंड क्वेश्चन में है डिस्पेंसिंग ऑन द, फिर यहाँ पर जगह खाली है। फिर उसके बाद Community Pharmacy में also provide medicine to nearby hospital and nursing homes, यानी जो Community Pharmacy होती है आपकी, वह फार्मेसी आपकी किस टाइम अच्छी चलेगी, यानी आपकी जो फार्मेसी से ड्रग डिस्पेंसिंग होगी, ज़्यादा ड्रग डिस्पेंसिंग किस टाइम होगी, यानी हॉस्पिटल और नर्सिंग के पास जब फार्मेसी यानी स्थित होगी, यानी लोकेशन अच्छी होगी, उसी प्रकार से आपकी जो फार्मेसी में ड्रग होंगी वह ज़्यादा बिकेंगी। तो उसके लिए ना इन्वायरमेंट की आवश्यकता है, ना लोकेलिटी की आवश्यकता है, ना पीपल की, बस लोकेशन अगर आपकी अच्छी है तो आपकी फार्मेसी अच्छी चलेगी। उसके बाद इसका थर्ड क्वेश्चन है pharmacy first appeared as an independent profession in, यानी फार्मेसी सबसे पहले कब दिखी, यानी कौन से देश में आई थी, यानी दिखाई दी थी, लाया गया। उसके बाद इसमें ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन है, एक है चाइना, एक है रसिया, यूरोप, अमेरिका। तो इसका ऑप्शन जो ठीक है यानी सही है वह है यूरोप। यूरोप में फार्मेसी प्रोफेशन को सबसे पहले लाया गया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर जो फोर्थ है, क्वेश्चन नंबर फोर है which act is USA, United State America का कौन सा एक्ट था establish the pharmacist responsibility to ensure the drug therapy is an safe and effectiveness as possible, यानी ड्रग की थेरेपी के बारे में और जो ड्रग की सेफ्टी है और उसके इफेक्टिवनेस के बारे में जिसको जिम्मेदारी दी गई थी फार्मासिस्ट को, वह कौन सा एक्ट था। तो इसमें आपके सामने चार ऑप्शन दिए जाएँगे आपके पेपर में, आपको एक सही ऑप्शन भी दिया जाएगा, उसको आपको सही करना होगा। तो आपका ओब्रा 90 जो एक्ट था उसके बाद क्यू ओ आर ए जो 90 एक्ट था, फिर बजट रिकोनिलेशन जो एक्ट है 1919 में आया था और ओनिबस एक्ट 1990 में आया था। तो इसमें से आपका ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है यानी ए वाला है वह सही है, यानी ओबरा एक्ट के तहत ही फार्मासिस्ट को रिस्पॉन्स जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी ड्रग की थेरेपी और सेफ्टी के लिए। उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन है दोस्तों, हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आप हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और अपने दोस्तों को भी बता दीजिए। हम आपकी पूरी पेपर की तैयारी कराएंगे, फुल प्रिपरेशन करा देंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सभी क्वेश्चन आपके यूनिट नंबर फर्स्ट के हैं Community Pharmacy के, तो आप इनको अच्छे से पढ़ लें। उसके बाद हम जल्द से जल्द Community Pharmacy को टोटल जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको कवर करेंगे। फिर आपका जो सेकंड पेपर है इन्वायरमेंट, उसको भी कवर करने के बाद कोलॉजी की बहुत अच्छी तैयारी करा देंगे। तो कोलॉजी का थोड़ा सा सिलेबस बचा हुआ है, उसको दोस्तों हम बहुत जल्दी कवर कर लेंगे। और कोलॉजी के जो मल्टीपल चॉइस और फिल इन the blanks वाले क्वेश्चंस हैं उनको भी हम बनाकर तैयार करेंगे। दोस्तों जो फिफ्थ क्वेश्चन है, फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया यानी जिसको कहते हैं पीसीआई वाज कॉन्स्टिट्यूटेड इन, यानी जो पीसीआई थी उसका गठन कब किया गया? 1947, 1948, 1949 और 1915 में, यानी 50 में। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, क्योंकि जो पीसीआई थी उसका गठन 1949 में किया गया था। फिर आता है question number six. So question number six में क्या बताया गया है? क्वेश्चन नंबर सिक्स में बताया गया है it is the minimum qualification necessary for a individual to register and practice as a pharmacist, यानी फार्मासिस्ट की जो प्रैक्टिस होती है उसके लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या ज़रूरत होती है। तो उसके बाद इसमें ऑप्शन दिए गए हैं bachelor of pharmacy, diploma in pharmacy, bachelor of science और पीएचडी। तो जो कॉमन जो प्रैक्टिस होती है रजिस्ट्रेशन के लिए, यानी जो पीसीआई में रजिस्ट्रेशन होता है फार्मासिस्ट के लिए, वह डिप्लोमा इन फार्मेसी लेवल पर हो जाता है। तो ये क्वेश्चन आपका फिल इन the blanks के रूप में भी पूछा जा सकता है। दोस्तों जो हम आपको बता रहे हैं ज़रूरी नहीं कि ऑप्शन इसमें दिए जाएं, इसमें से आपके जो क्वेश्चन है वह फिल इन the blanks के रूप में भी पूछ लिए जा सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद लिखा है act as a vital link between patient and prescriber. Patient और प्रिस्क्राइबर के बीच की जो लिंक होता है उसको क्या कहते हैं? तो डिस्पेंसर इसमें ऑप्शन है, कंपाउंडर ऑप्शन है, नर्स ऑप्शन है और कम्युनिटी फार्मासिस्ट। तो आपको पता ही होगा जो कम्युनिटी फार्मासिस्ट होता है वह पेशेंट और प्रिस्क्राइबर के बीच में का एक लिंक होता है।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है। क्वेश्चन नंबर एट है, यानी doctor of pharmacy was introduced in, यानी डॉक्टर ऑफ फार्मेसी को इंट्रोड्यूस कब किया गया, यानी कौन सी सन में इसको इंट्रोड्यूस किया गया। इसका पहला ऑप्शन है यानी 2008 से 9 के बीच में, 2007 से 8 के बीच में, या 2006 में, या 2005 में। तो दोस्तों डॉक्टर ऑफ फार्मेसी को इंट्रोड्यूस किया गया था 2008 और 9 में इंट्रोड्यूस किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, ड्रग हिस्ट्री सर्वप्रथम कहाँ से स्टार्ट हुई? पिछले क्वेश्चन में हमने आपको बताया था यूरोप से स्टार्ट हुई थी, बट इसमें क्वेश्चन वही है बट चेंज है इसका ऑप्शन। तो इसको ऐसे भी पूछा जा सकता है कि ड्रग हिस्ट्री सर्वप्रथम कहाँ से स्टार्ट हुई है, चाइना से, अमेरिका से, इजिप्ट से, बगदाद से। तो इसमें ऑप्शन सही है बगदाद। इसी चक्कर में तो स्टूडेंट जो होते हैं वह कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसका भी आपको या ऑप्शन याद रखना है बगदाद। फिर जो क्वेश्चन नंबर टेन है आपका बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो BSc drug store programme has been started, यानी जो मैनचेस्टर कॉलेज में बीएससी जो स्टार्ट किया गया था, जो ड्रग स्टोर प्रोग्राम था, यानी वह कौन सी सन में तैयार यानी स्टार्ट किया गया था, 1900 में, 1902 में, 1903 में, 1904 में। तो इसका सही ऑप्शन है डी वाला, यानी 1904 में BSc drug store programme start किया गया था मैनचेस्टर कॉलेज में। क्वेश्चन नंबर 11 है, क्वेश्चन नंबर 11 है आपका हिस्ट्री से, यानी जो चैप्टर नंबर वन में हिस्ट्री है, शेख नबी बख्श ने जनरल स्टोर कब ओपन किया था? तो शेख नबी बख्श थे, इन्होंने पहला मेडिकल स्टोर ओपन किया था, यानी कब ओपन किया था? अठारह में, अठारह में, अठारह में या अठारह सौ इकसठ में। तो इसका ऑप्शन बी सही है, अठारह में इन्होंने जनरल ड्रग स्टोर ओपन किया था। फिर जो आपका ट्वेल्व क्वेश्चन है, ट्वेल्व क्वेश्चन है डब्ल्यू एच ओ के अनुसार, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार, यानी 2000 लोगों पर यानी कितने फार्मासिस्ट की आवश्यकता होती है, कितने फार्मासिस्ट होने चाहिए। तो इसमें ऑप्शन दिए गए हैं तीन, चार, छः, एक। तो 2000 लोगों पर एक फार्मासिस्ट की आवश्यकता होती है। जो यूनाइटेड स्टेट अमेरिका है उसमें 1744 लोगों पर ही एक फार्मासिस्ट है प्रेजेंट टाइम में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है फार्मेसी एक्ट कब बना? जो फार्मेसी एक्ट आपने उसमें भी पढ़ा है, जो फार्मेसी लॉ एंड इथिक्स का जो चैप्टर है फार्मेसी एक्ट, उसको भी आपने पढ़ा है, तो आपको याद ही होगा कि फार्मेसी एक्ट कब बना था। फार्मेसी एक्ट आपका 1948 में बना था।
उसके बाद आपने एक क्वेश्चन देखा होगा जीपीपी गुड फार्मेसी प्रैक्टिस में फार्मेसी ओपन करने के लिए कितनी जगह रिक्वायर्ड होती है, यानी आपको अगर अपना मेडिकल स्टोर खोलना है तो जीपीपी के अनुसार आपको कितनी जगह आवश्यक होगी। तो इसमें बहुत से ऑप्शन दिए गए हैं, 20 मीटर स्क्वायर, 40 मीटर जो 40 मीटर स्क्वायर, उसके बाद 15 मीटर स्क्वायर और 10 मीटर स्क्वायर। तो इसमें आपका जो ऑप्शन सही है बट 10 मीटर स्क्वायर होता है। 10 मीटर स्क्वायर की जगह चाहिए होती है किसी फार्मेसी को ओपन करने के लिए जीपीपी के अनुसार। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने कुछ क्वेश्चंस थे इम्पॉर्टेंट लगे हमें, हमने इसको लिखकर आपको समझाया, आपके लिए मेहनत की। तो दोस्तों आपका भी एक फ़र्ज़ होता है कि आप हमारी वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर कर दें। और जब आप एग्ज़ाम देने जाएं तो एग्ज़ाम से पहले एक बार इन क्वेश्चन को देख लें, आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएंगे। और हो सकता है कि हम ये नहीं कह सकते कि ये वाले क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आ जाएंगे, लेकिन इनमें से कुछ क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।